अस्सलाम वालेकुम। आज हम meerut के Haleem Biryani की रेसिपी शेयर करेंगे जो कि बिल्कुल परफेक्ट है, स्टेप बाय स्टेप और इजी वे में आज हम इसको शेयर करेंगे। Meerut का Haleem थोड़ा पतला होता है, इतना थिक नहीं होता और उसका जो मीट होता है, उसके जो पीसेस होते हैं वो साबुत होते हैं, यानी रेशे रेशे नहीं होते हैं और ना ही वो घुटे हुए होते हैं। सेम यही टेस्ट हमारे यहाँ शमशाद मार्केट पर दानिश भाई Biryani वाले के यहाँ होता है, जो कि वो भी Meerut के ही हैं। तो आज वही रेसिपी हम शेयर करते हैं, तो इसको बनाना हम शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप जौ लिया है और एक कप गेहूं लिए हैं। ये Haleem वाले जौ और गेहूं हैं जो कि धुले हुए, जो कि साफ़ करे हुए छिलका उतरे हुए मिलते हैं और ये किराना शॉप पर इजीली मिल जाते हैं। अदरवाइज़ इसको ऑनलाइन भी हम मंगा सकते हैं। तो इनको हमने पाँच छः बार पानी से अच्छी तरह से धो लिया है और पूरी रात के लिए इसको भिगो देंगे या फिर इसको हम आठ से नौ घंटे के लिए दिन में भिगो देंगे। अब ये मॉर्निंग का टाइम है। अभी गेहूं और जौ रात भर के भीगे हुए हैं। अब हम इसे बॉईल करेंगे। तो अब इसमें नमक, मिर्च, हल्दी डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। मैंने यहाँ पर एक एक चम्मच नमक, मिर्च, हल्दी डाली है और इसमें पानी डाल देंगे। पानी थोड़ा ज़्यादा ही रखेंगे क्योंकि इसको सॉफ्ट होने में टाइम लगेगा। और यहाँ पे दो चम्मच मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है। इन सबको मिक्स कर देंगे। और यहाँ पे आधा चम्मच यानी बड़ा स्पून आधा चम्मच हमने इसमें ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने से जब इसमें प्रेशर आएगा तो जो पानी है वो ऊपर से नहीं निकलेगा। अब इन गेहूं में अच्छी तरह से बॉईल आ गया है। इसको मिक्स करके हम इसको प्रेशर कुक करेंगे। तो हाई फ्लेम पे हम इसमें एक सीटी ले लेंगे और जब एक सीटी आ जाएगी तो गैस की फ्लेम को कम कर देंगे और लो फ्लेम पे इसको हम 40 मिनट के लिए कुक करेंगे। आप इसको चेक भी कर सकते हैं। जब तक ये कुक हो रहा है हम यहाँ पर कुछ दालें भिगो लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कप चने की दाल ली है, उसकी आधी मैंने मूंग की दाल ली है, आधा कप ही मसूर की दाल ली है और आधा कप ही हमने यहाँ पर उड़द की धुली हुई दाल ली है और आधा कप हमने चावल लिए हैं। यहाँ पे चावल कच्चे वाले ले लेने हैं, जो डेली यूज़ वाले चावल होते हैं। इन सबको मिक्स कर लेंगे और इन्हें भी हम तीन से चार बार धोकर भिगो देंगे एक से डेढ़ घंटे के लिए। Haleem के तीन स्टेप होते हैं। एक स्टेप में हमें गेहूं और जौ को भिगोकर गलाना होता है, दूसरे स्टेप में हमें दालों को भिगोकर गलाना होता है और तीसरे स्टेप में हमें इसका कोरमा तैयार करना होता है। उसके बाद इन सबको मिलाकर अच्छी तरह से घुटाई करनी होती है। तो इस तरह से Haleem बनकर तैयार होता है Meerut वाला। अब यहाँ गोश्त का हम कोरमा बना रहे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक किलो गोश्त लिया है, उसमें हमने नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया डाला है और हल्दी भी डाली है। इसमें हल्दी ज़्यादा जाती है। और एक बड़ी प्याज हमने उसको रफली काट दिया है। तो हम सब इन इन सभी चीज़ों को ऐसे ही कच्चा डाल देंगे। इसको सौंध कर गोश्त बनाना कहते हैं। और दो पत्ते हमने तेज़पात के लिए हैं और दो चम्मच ही हमने यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है। और इसमें जो तेल है वो भी हमने कच्चा डाला है।
इन सबको मिक्स करेंगे और गोश्त के गलने तक के लिए हम इसमें पानी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप पानी डाला है और गोश्त को हमें गलाना है एट्टी परसेंट तक। हाई फ्लेम पे इसको हम एक सीटी ले लेंगे, उसके बाद गैस की फ्लेम कम कर देंगे और दस मिनट इसको कुक करेंगे। इधर ये जो हमने गेहूं को गलाने के लिए रखा था ये चालीस मिनट हो चुके हैं। अच्छी तरह से ये गेहूं गल गए हैं, इसका दाना सॉफ्ट हो गया है। अगर दाना सॉफ्ट नहीं हुआ है तो आप इसको दोबारा से प्रेशर कुक करें। इसको हम पतला करेंगे, इस टाइम ये गाढ़ा है तो इसको मिक्स करके इसमें हम पानी डाल देंगे और इसको चलाएंगे हम अच्छी तरह से। यहाँ पे इसका दाना ज़रूर चेक कर लें गेहूं का, जौ का। अगर ये सॉफ्ट नहीं है तो दोबारा से इसको प्रेशर कुक करें, वरना ये घुट नहीं पाएगा, स्मूथ नहीं हो पाएगा। तो गेहूं सॉफ्ट हो चुके हैं अच्छी तरह से। अब हम दालों को कुक करते हैं। तो दालों में भी हमने अच्छा पानी डाल दिया है और इसमें हम मसाले डालेंगे। सबसे पहले हमने यहाँ पर लहसुन अदरक का पेस्ट डाला है दो चम्मच, और इसमें भी वही मसाले जाएंगे, नमक, मिर्च, हल्दी। और टेस्ट के हिसाब से नमक, मिर्च, हल्दी डालेंगे। दाल को उबालने के लिए भी थोड़ा सा तेल डाल देंगे, जिससे कि प्रेशर के टाइम पर इसमें जो पानी है वो ऊपर नहीं आए और जो उसकी लिड है वो साफ़ रहे। तो इसको भी हम दालों को अच्छी तरह से सॉफ्ट कर लेंगे, अच्छी तरह से गला लेंगे। तो हाई फ्लेम पर एक सीटी ले लेंगे, उसके बाद लो फ्लेम पर छः से सात मिनट के लिए इसको कुक करते हैं। दालें पक रही हैं। अब इधर गोश्त को चेक कर लेते हैं। गोश्त की हमने जो गैस थी वो बंद कर दी है और इसकी हमने लिड खोलकर चेक करेंगे तो अभी इसमें काफ़ी पानी है। तो हाई फ्लेम पर इसका पूरा पानी ड्राई कर लेंगे और इसको हमने तीन चम्मच दही के साथ भुना है। यहाँ मैंने तीन चम्मच दही डाला है और दही के खुश्क होने तक हम इसको हाई फ्लेम पर ही कुक करेंगे। तो इसलिए हमने कहा था कि एट्टी परसेंट ही हमें गोश्त को तब गलाना है, क्योंकि अभी हमें भूनना भी है और उसके बाद हमें इसे दाल और गेहूं के साथ भी पकाना है। तो बहुत ज़्यादा गोश्त को इस टाइम सॉफ्ट नहीं रखते हैं। अब ये गेहूं है जो कि हम इसको घोट रहे हैं। यहाँ दालें पक रही हैं। दालों को भी हम अच्छी तरह से घोट लेंगे। इसको हमें इसी से हम इसे रई बोलते हैं, कुछ लोग इसको घोटनी बोलते हैं, जो भी आप लोग कहते हैं, इसी से ही घोटना है। इसे हमें मिक्सी में या ब्लेंडर से नहीं करना, क्योंकि इसका फिर टेक्सचर बिल्कुल अलग हो जाएगा और ये meerut वाला Haleem नहीं बनेगा, ये दूसरी तरह का Haleem बन जाएगा। जो कराची वाला Haleem होता है वो Haleem बनेगा। तो इसको हमने इसी तरह से रई से या एक बड़े स्पून से ही इसको इस तरह से चलाना है और उसको अच्छी तरह से घोटना है। अगर गाढ़ा लगता है तो हम इसमें पानी डालेंगे टाइम टाइम पर, लेकिन पानी हमें बॉयल ही यूज़ करना है। जब भी इसमें पानी डालेंगे तो उबला हुआ ही पानी डालेंगे। अब जो गेहूँ हमने गेहूँ और जौ थे वो बड़े बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिए थे, उसी में अब हमने ये उबली हुई दालें डाल दी हैं और इनको हमें फिर घोटना है अच्छी तरह से।
Haleem का मेन स्टेप यही होता है कि इसकी जितनी अच्छी घुटाई होती है उतना ही मज़े का meerut वाला Haleem बनकर तैयार होता है। तो ये इसका मेन पॉइंट होता है, इसको ज़रूर फॉलो करें। जिस तरह से मैं घोट रही हूँ इसी तरह से ही करना है। तो अब Biryani हम बनाएंगे तो Biryani के लिए हम यखनी तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी mutton लिया है, उसमें मैंने एक प्याज कट करके डाल दी है, थोड़ी सी अदरक और एक लहसुन का टुकड़ा लिया है। कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं जिसमें लौंग, काली मिर्च, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता और दालचीनी है। गरम मसाले आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। Biryani की कई रेसिपी इस चैनल पर अवेलेबल हैं, आप चाहें तो उन्हें भी चेक कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पे मैंने सौंफ डाली है और टेस्ट के हिसाब से नमक डाला है। यखनी में नमक कम ज़्यादा ही डालते हैं जिससे कि चावलों में बैलेंस रहे। और इसको गलने के लिए इसमें पानी डाल देंगे हम दो बड़े ग्लास, यानी गोश्त से अच्छा ऊपर रहना चाहिए पानी। जब इस पानी में बॉयल आ जाएगा तब हम इसमें लिड लगाते हैं और गोश्त के गलने तक हम इसे प्रेशर कुक करते हैं। तो यहाँ पे हमने हाई फ्लेम पे एक सीटी ले ली है और गैस की फ्लेम कम करके हमने चार सीटी ले ली है। तो इस तरह से यखनी भी तैयार हो जाती है। और यहाँ पे हमने आधे किलो चावल लिए हैं, ये सेला राइस हैं Biryani वाले लॉन्ग ग्रेन। तो इसको हमने धोकर भिगो दिया है एक घंटे के लिए। अब यहाँ पर ये वही दालें और गेहूँ हैं जिसकी कि हम घुटाई कर रहे थे। यहाँ पे मुझे ये गाढ़ा लग रहा था तो हमने इसमें उबला हुआ पानी डाल दिया है। पानी हमेशा बॉईल करा हुआ ही डालना है, वरना तो टेस्ट ख़राब हो जाता है। अब ये दालें अच्छी तरह से घुट गई हैं, बहुत अच्छा सा इसका टेक्सचर हो गया है। तो अब हमने जो क़ुरमा बनाकर तैयार करा था वो यहाँ ऐड कर देंगे और इसको मिक्स करेंगे। और यहाँ पर भी हमने रई से लो फ्लेम पर इसको कुक करा था और रई के साथ इसको हमने घोटा था पाँच से सात मिनट। अब ये बिल्कुल बनकर तैयार है। अब इसमें खुशबू के लिए हमने गरम मसाला डाला है और meerut वाले Haleem में एक ख़ास खुशबू होती है जो कि भुने हुए ज़ीरे की होती है। तो यहाँ एक चम्मच भुना पिसा हमने ज़ीरा लिया है। अब यहाँ हम चेक कर लेंगे इसका नमक मिर्च, क्योंकि ये बिल्कुल रेडी है। तो अब हम एडजस्ट करते हैं। तो यहाँ थोड़ा सा मुझे नमक कम लग रहा तो मैंने एक चम्मच नमक और डाला है और इसको मिक्स कर लेंगे। अगर आपको मिर्च कम कर कम लग रही है तो मिर्च भी और ऐड कर सकते हैं इस स्टेज पर। इसमें अच्छी तरह से बॉईल आ रहा है और ये अब लो फ्लेम पर ही कुक हो रहा है।
अगर हाई फ्लेम करेंगे तो नीचे जल जाएगा और जो सारी मेहनत है वो ख़राब हो जाएगी। तो इस तरह से ये जो Haleem है वो बनकर बिल्कुल तैयार है और meerut का Haleem बिल्कुल टेस्ट में, टेक्सचर में सेम ऐसा ही होता है। और हमारे यहाँ की ये बहुत ही पॉपुलर डिश है, तो इसको ज़रूर ट्राई करिएगा, इंशाल्लाह सभी को बहुत पसंद आएगी। अब यहाँ पे मैंने थोड़ा सा रोगन डाल दिया है, जो हमने कौरमा तैयार करा था उसका रोगन हटा लिया था, तो वो रोगन इसके ऊपर से डाल देंगे और इसको गार्निश करेंगे हम जूलियन कट जिंजर से, लंबी कटी हुई अदरक से, हरा धनिया, हरी मिर्च से, और यहाँ पे हमने तली हुई प्याज थी वो भी ऊपर से गार्निश कर देते हैं। अब यखनी तैयार हो चुकी थी तो हम Biryani को बघारते हैं। तो एक प्रेशर कुकर में हमने कुकिंग ऑयल लिया है और उसमें हम पहले प्याज को फ्राई करेंगे। हमने प्याज ज़्यादा लिया क्योंकि ये हमें Haleem में भी इस्तेमाल करनी है और Biryani में भी इस्तेमाल करनी है। तो यहाँ पे मैंने दो बड़ी साइज़ की प्याज ली जिसको गोल्डन फ्राई होने पर निकाल लिया है। अब उसी तेल में हमने कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं और दो चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, उसको दो मिनट के लिए फ्राई करा है। और जो हमने यखनी बनाई थी उसमें जो ये मीट पीसेस थे वो अलग कर लिए थे, वो डाल दिए हैं और इसका जो यखनी का पानी है वो हमने अलग कर लिया था, उसको हम आगे डालेंगे। इन सबको हम अच्छी तरह से भून लेंगे। और यहाँ मैंने दो चम्मच दही के साथ इसको भून लिया है। जब दही का पानी खुश्क हो गया है और तेल ऊपर आ गया है तो हमने भीगे हुए चावल इसमें ऐड कर दिए हैं और चावलों को मिक्स करने के बाद इसमें हमने यखनी का पानी डाल दिया है। अगर आपको लगता है कि यखनी का पानी कम है तो इसमें नॉर्मल वाटर भी ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम इसका नमक चख लेते हैं। अगर नमक आपको कम लग रहा है तो यहाँ पर ऐड कर दें। इसमें अच्छी तरह से बॉयल आ गया है। बॉयल आने के बाद इसमें हम दो सीटी लेंगे हाई फ्लेम पर। उसके बाद गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसका प्रेशर रिलीज़ होने देंगे और ठंडा होने के बाद इसकी लिड खोलेंगे तो इस तरह से Biryani बनकर तैयार है। ऊपर से हमने ज़ाफ़रानी फूड कलर और केवड़ा भिगोकर हमने ऊपर से डाल दिया है। तो इस तरह से Biryani भी बनकर तैयार हो गई है और Haleem भी बनकर तैयार हो गया है। इसके ऊपर से हम गार्निशिंग करेंगे भुनी हुई प्याज की। तो बहुत ही मज़े की ये रेसिपी बनकर तैयार हुई थी। जब Haleem Biryani लेते हैं तो कुछ वो इस तरह से सर्व की जाती है। एक प्लेट में Biryani निकालते हैं, उसी में साइड में Haleem डालते हैं हैं उसे हरी मिर्च, हरा धनिया, तली हुई प्याज और कच्ची प्याज के साथ। तो इस तरह से सर्व किया जाता है। अब ये चॉइस आपकी है कि आप उसमें Haleem ज़्यादा लें Biryani कम लें, या Biryani ज़्यादा लें Haleem कम लें। तो इसी तरह से तैयार होती है meerut की Haleem Biryani की रेसिपी। बहुत को ट्राई करिएगा, दुआ में मुझे याद रखिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।